Shark Tank India Season 2 के एपिसोड 1 के जो तीसरे कंटेस्टेंट थे वो थे Recode Studio. ये एक कॉस्मेटिक ब्रांड है। इनकी डिमांड थी ये 1 करोड़ रुपए फंडिंग चाहते थे अपना 1% इक्विटी देके, मतलब यहाँ पे कंपनी की वैल्यूएशन हो जाती 100 करोड़ रुपए। तो यहाँ पे कंपनी को अपनी फंडिंग नहीं मिल पाई। ये सब कुछ हम इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। ये Startup बहुत ही खास था, आइए इसको समझते हैं। Recode Studio की शुरुआत साल 2018-19 में दो को-फाउंडर्स ने किया था। ये कॉस्मेटिक ब्रांड है और शुरुआत में इन्होंने अपना एक रिटेल स्टोर खोला था जहां से ये अपने प्रोडक्ट बेचा कर रहे थे। बेसिकली इनका प्रोडक्ट थाईलैंड, वियतनाम और चाइना से ये इंपोर्ट किया करते हैं, उसकी ये पैकेजिंग करते हैं अपने ब्रांड नेम से और उसके बाद उसे मार्केट में सेल किया करते हैं। लेकिन अचानक से उसी समय कोविड आ गया, जिस, जिस वजह से इनके रिटेल स्टोर पूरी तरीके से बंद हो गए। अब इन्होंने अपने प्रोडक्ट एक एक रुपए में मार्केट में बेच दिया। जब लोगों ने एक एक रुपए में इनके प्रोडक्ट खरीदा, यूज किया, प्रोडक्ट इनके अच्छे थे, जिस वजह से इनको री ऑर्डर्स आने शुरू हो गए। कोविड खत्म होने के बाद इन्होंने अपना बिजनेस मॉडल शिफ्ट किया और उन्होंने एक मार्केट प्लेस क्रिएट किया, मतलब एक ऐसी जगह जहां पे आप हर ब्रांड के कॉस्मेटिक प्रोडक्ट खरीद सकते हैं। वहीं पे ये अपने Recode Studio का ही प्रोडक्ट बेच रहे थे और बाकी सारे ब्रांड्स के भी प्रोडक्ट बेच रहे थे, जिस वजह से मार्केट में काफी तेजी से वायरल होने लगे। इनका बिजनेस मॉडल दो तरीके का है, ये डी टू सी भी देते हैं और डी टू are भी बेचते हैं, मतलब आप डायरेक्ट टू कस्टमर भी बेचा करते हैं और रिटेल स्टोर्स को भी ये बेचा करते हैं। इंडिया के 250 स्टोर्स में इनके प्रोडक्ट बिका करते हैं। इन्होंने मार्केट में जो सबसे बड़ा गैप रियलाइज किया था, इन्होंने देखा कि इंटरनेशनल प्रोडक्ट जो हुआ करते हैं वो काफी ज्यादा महंगे होते हैं, जिस वजह से एक आम इंडिया की औरतें अफोर्ड नहीं कर पाती उतने महंगे प्रोडक्ट। तो ये उसी टाइप के प्रोडक्ट्स को ये अफोर्डेबल रेंज में इन्होंने बेचना शुरू किया। शुरुआत में ये बहुत कम प्रोडक्ट के साथ मार्केट में लॉन्च हुए थे, जैसे कि नेल पेंट, काजल, लिक्विड लिपस्टिक और बुलेट लिपस्टिक जैसे कुछ ही प्रोडक्ट से शुरू किए थे। धीरे धीरे उन्होंने अपना एसक्यू बढ़ाते गए। अगर हम इनकी पैकेजिंग देखेंगे तो वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग नहीं है, जिसको अमन गुप्ता ने भी बोला और इन्होंने एडमिट भी किया कि हम अपने पैकेजिंग को और ज्यादा बेटर कर सकते हैं। जितनी ये बेटर पैकेजिंग करेंगे उतने हाई प्राइस पे अपने ये प्रोडक्ट आज की डेट में बेच सकते हैं। इन्होंने मार्केट में अपना एक ट्रस्ट बनाया। कॉस्मेटिक प्रोडक्ट में ना सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि आप कस्टमर के साथ अपना ट्रस्ट बना पाएंगे कि नहीं, क्योंकि कॉस्मेटिक सारे प्रोडक्ट फेस पे यूज होते हैं, जिस वजह से फीमेल आज भी इंडिया में बहुत ज्यादा डरा करती हैं कि ये प्रोडक्ट कहीं हमारे बॉडी को हार्म ना कर जाए। तो इस बिजनेस में ट्रस्ट फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। हमने अपने बहुत से वीडियो में बात किया है कॉस्मेटिक प्रोडक्ट में कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है, और ये आप इनके सेल्स में भी देख सकते हैं। जब इन्होंने बिजनेस शुरू किया था तो पहले साल इन्होंने करीब 25 लाख रुपए का रेवेन्यू जनरेट किया था। लास्ट ईयर अभी इन्होंने करीब 15 करोड़ का रेवेन्यू टच किया है। इस ईयर अभी ये करीब 11 करोड़ का रेवेन्यू टच कर चुके हैं और इनका मानना है कि हम 30 करोड़ पे ये ईयर खत्म करेंगे। तो दोस्तों इतनी बड़ी आप सोच रहे हैं सेल कैसे आ सकती है, तो कॉस्मेटिक में इतनी बड़ी डिमांड भी है जिस वजह से इन्हें इतनी ज्यादा सेल आ रही है। इनके मार्केट में ग्रो करने का जो सबसे बड़ा रीजन है, इन्होंने मार्केटिंग को बहुत ही अच्छे से समझा। थोड़ा सा हम कॉस्मेटिक की मार्केटिंग समझने की कोशिश करेंगे तो साल 2000 के पहले डिपार्टमेंटल स्टोर या केमिस्ट शॉप या फिर डोर टू डोर जाके कॉस्मेटिक प्रोडक्ट बेचे जाते थे। साल 2000 के बाद थोड़ा सा मार्केट शिफ्ट हुआ, जिसके बाद सुपरमार्केट।
मॉल, छोटे कियोस्क और फ्री ट्रायल देके मेकअप का अपने प्रोडक्ट लोग बेचा करते थे। लेकिन साल 2015 के बाद मार्केट और शिफ्ट हुआ, ये ई कॉमर्स की तरफ चला गया और ई कॉमर्स की अपॉर्चुनिटी इन्होंने बहुत जल्दी रियलाइज कर दी, इसीलिए इन्होंने मार्केट प्लेस अपना डेवलप किया। इसके साथ ही आज की डेट में कॉस्मेटिक प्रोडक्ट अब लोग अपने ब्लॉग के थ्रू भी बेचा करते हैं। इसके साथ ही ब्यूटी ट्रेनिंग दिया करते हैं। सैलॉन्स में जब लोग जाते हैं तो सैलॉन के जो ओनर होते हैं वो भी रिकमेंड करते हैं कि आप इस ब्रांड का प्रोडक्ट यूज करिए, तो रिकमेंडेशन पे ये मार्केट बहुत चल रहा है। इसीलिए Recode Studio ने अपने साथ बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स हायर किए। अब वो इन्फ्लुएंसर इनका प्रोडक्ट रिकमेंड करते हैं, फीमेल्स उसे यूज करती हैं, अब वो प्रोडक्ट उन्हें अच्छा लगता है तो वो रीऑर्डर करती हैं। इनका कस्टमर रिटेंशन करीब 50% है, मतलब अगर कोई दो फीमेल्स इनके प्रोडक्ट खरीदे हैं तो एक इनको रिटर्न आएगी जरूर। इस Startup को अगर हम समझने की कोशिश करें तो इन्होंने 100 करोड़ के वैल्यूएशन पे फंडिंग मांगने की कोशिश की है और जो कि रेलेवेंट भी है, क्योंकि ये अगर 15 करोड़, 20 करोड़, 30 करोड़ की अगर ये सेल कर रहे हैं ईयरली तो मतलब इनका 100 करोड़ का वैल्यूएशन होना चाहिए। बहुत हाई इन्होंने डिमांड नहीं किया, लेकिन फाउंडर्स ने इनके कंपनी को इसलिए नहीं फंड किया क्योंकि शुगर कॉस्मेटिक की फाउंडर वहीं पर बैठी थी जो कि उनकी फ्रेंड्स थी, जिस वजह से वहां पर बैठे फाउंडर्स ने उस कंपनी में इन्वेस्ट नहीं किया। वो चाहते थे कि हम अपने दोस्त के कंप्यूटर कंपनी में नहीं इन्वेस्ट करें। तो दोस्तों मैं पर्सनली ये मानता हूं कि ये तरीका ठीक नहीं है, क्योंकि वहां पे अगर 5 या 6 शार्क बैठे हैं तो सब कोई ना कोई बड़े इंडस्ट्री में है, कोई लेंसकार्ट के फाउंडर है तो कोई कार देखो कोई फाउंडर है, तो कोई अलग-अलग सेक्टर में है, कोई फार्मा में है, तो इन सारी इंडस्ट्रीज में आए हुए लोगों का शार्क टैंक में मतलब कोई मतलब ही नहीं बचता है। तो यहाँ पे फाउंडर को ये चीज़ समझना होगा कि आप अपने इमोशंस को पहले रख के आइए और जब आप वहां पे कोई एक अच्छी कंपनी आ रही है तो आप उसको फंडिंग जरूर करिए। इस कंपनी को फंडिंग मिलनी चाहिए थी। हालांकि आप आने वाले टाइम में देखेंगे Recode Studio को बाहर से कहीं से बड़ी फंडिंग जरूर मिलेगी, क्योंकि ये कॉस्मेटिक की वो डिमांड को कंप्लीट करने की कोशिश कर रहे हैं और इनके सेल्स में वो चीजें दिखाई दे रही हैं। पहले शार्क्स इनको बहुत ही सीरियस नहीं ले रहे थे, जैसे ही उन्होंने इनकी सेल्स सुनी वो भी बहुत ज्यादा सीरियस हो गए थे और आप आने वाले टाइम में देखेंगे कि इनको फंडिंग जरूर मिलेगी। अगर हम कॉस्मेटिक का इंडिया में मार्केट देखें तो वो करीब 805 बिलियन डॉलर का हो जाएगा 2023 तक। आने वाले टाइम में इसमें बहुत बड़ी और ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है। हमने अपने कई सारे केस स्टडीज में बात किया कि आपको अगर एंटर करना है तो आप कॉस्मेटिक के मार्केट में जरूर एंटर करिए, क्योंकि ये वो एरा है जहां पे इन्फ्लुएंसर से इन्फ्लुएंस होकर लोग बहुत सारे कॉस्मेटिक प्रोडक्ट खरीदा करते हैं और आज लोगों की बाइंग कैपेसिटी बहुत बढ़ गई है, जिस वजह से कॉस्मेटिक में लोग ज़्यादा से ज़्यादा पैसे इन्वेस्ट कर रहे हैं, स्पेशली फीमेल्स, और अब मेल्स का भी मार्केट कॉस्मेटिक में बढ़ता जा रहा है। तो आप भी इस अपॉर्चुनिटी को चाहते हैं तो आप भी ग्रैब कर सकते हैं। Recode Studio ने कोई बहुत बड़ा काम नहीं किया, इन्होंने प्रोडक्ट डायरेक्टली बस थाईलैंड चाइना से सोर्स किया, उसको इन्होंने अपने सोनीपत के प्लांट में लाए और वहां पे उसकी बस इन्होंने पैकेजिंग किया और मार्केट में सेल करना शुरू किया। ये चीजें आप भी कर सकते हैं, ये कोई बहुत बड़ा यूनिक बात नहीं है और कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में अपॉर्चुनिटीज भी अवेलेबल है। आप कमेंट ऑप्शन में लिख के बताइए अगर आपने Recode Studio का कभी प्रोडक्ट यूज किया है और क्या ये शुगर कॉस्मेटिक के प्रोडक्ट से बेटर है या नहीं है, क्योंकि सोशल मीडिया पे काफी लोग कह रहे हैं कि आने वाले कुछ सालों के अंदर Recode Studio sugar cosmetic को पीछे छोड़ देगा जिस हिसाब से उनकी सेल्स है। तो आप एक कमेंट ऑप्शन में लिख के इसके बारे में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिएगा। हम आने वाले एपिसोड में और सारे शार्क टैंक में आए हुए फाउंडर्स को डिकोड करने की कोशिश करेंगे और बिजनेस मॉडल को समझेंगे। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन भी प्रेस करिएगा।